अरे रे रे, आप लोग परेशान मत होइए। मुझे पता है आप लोग सोच रहे होंगे कि इस गाने के बाद ही मैं किसकी फ़ोटो दिखा रही हूँ। तो आज मैं आपको बता रही हूँ कि ये इंसान कौन है और इस व्यक्ति का इस गाने के साथ क्या कनेक्शन है। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ, स्टार्ट करते हैं वीडियो। आपने इस गाने को कई बार सुना होगा, इस फिल्म को भी देखा होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि इस गाने को किसने गाया? तो आज बताती हूँ आपको इस गाने को गाने वाले इंसान के बारे में। इस व्यक्ति ने कौन-कौन से गाने गाए हैं, उनमें से कुछ खास गाने आज आपके साथ मैं शेयर करूँगी।
चाहे मेरी जान तो दे दे।
ये खूबसूरत आवाज़ है जॉली मुखर्जी की। इनका जन्म 10 फरवरी 1956 को सिक्किम की राजधानी गैंगटॉक में हुआ था। इनके पिता इंजीनियर थे, लेकिन वो बहुत बढ़िया संगीतज्ञ भी थे। उन्होंने ही जॉली जी को संगीत की शिक्षा दी और उन्होंने ही इन्हें गायन के लिए प्रेरित किया था। जॉली 90 के दशक के एक ऐसे गायक जिनके गीत बहुत मशहूर हुए, लेकिन पहचान उन्हें बहुत खास नहीं मिल सकी। जॉली मुखर्जी एक भारतीय गायक हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत विज्ञापनों के लिए सहायक गायक के रूप में की, फिर एयरलाइन ऑन फ्लाइट परिचय के लिए संगीत लिखना शुरू किया, जहां उन्होंने कभी-कभी ब्रिटिश एयरवेज के लिए भी लिखा। उनके संगीत में हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत और पश्चिमी संगीत का मिश्रण शामिल है। मद्रास सिनेमेटिक ऑर्केस्ट्रा के साथ उन्होंने फ्यूजन बॉक्स एल्बम रिकॉर्ड किया। आइए सुनते हैं जॉली मुखर्जी जी की आवाज़ में साथी फिल्म का के चाहने वालों पर कैसे चढ़ता है, ये पूरी तरीके से देखने को मिला था सोनपुर के मेले में। वैशाली के विश्व प्रसिद्ध सोनपुर मेले में जब पहुंचे मशहूर बॉलीवुड सिंगर जॉली मुखर्जी, जब उन्होंने अपने सुरों का जादू छेड़कर लोगों को अपने वश में कर लिया। जॉली मुखर्जी ने इस मेले में अपने गाए हुए गाने की शुरुआत की, जो कि उनका गाना था यम्मा यम्मा ये।
को सुनने के लिए पर्यटक विभाग का पूरा पंडाल खचाखच भरा हुआ था और उन्हें सुनने के लिए लोगों की भीड़ सड़क पर खड़ी हुई थी और सड़क पर खड़ी वो भीड़ मदहोश हो करके उनके गानों को सुन रही थी। शाहरुख खान की मूवी राजू बन गया जेंटलमैन में नाना पाटेकर जी के लिए उन्होंने अपनी आवाज़ दी थी। आइए सुनते हैं एक खूबसूरत सा गीत उस पिक्चर का।
2002 में आई super hit horror film Raaz का पार्टी गीत यहाँ पे सब शांति शांति है, जॉली मुखर्जी ने गाया था।
तो आइए देखते हैं उस गाने की झलकियाँ।
चुका है, लेकिन आने वाले समय के लिए, उनके भविष्य के लिए मैं उन्हें शुभकामनाएँ देती हूँ। और ये था आज का वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। आप लोगों ने सभी गाने सुने होंगे, लेकिन आपको नहीं पता होगा कि ये सॉन्ग जॉली मुखर्जी जी ने गाया था। तो उम्मीद है आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.